नमस्कार दर्शकूं तो हम रोजाना की तरह फिर हाजिर हैं आज का राशिफल लेकर कैसा रहेगा आपका बुद्बार का दिन आईए जानते हैं आपकी कुंडली का खेल कैसे आएगा आपके जीवन में सुधार बुद्बार को आपको क्या मिलने जा रहा है यही सब जानने की कोशिश होगी आज के राशिफल में तो बात करते हैं मेश राशिवालों की आज शायद आपकी जिन्दगी में कोई नया मोड आ सकता है आज आपको किसी अपने या किसी अजनवी से कोई ऐसी शिक्षा मिल सकती है जिसकी आपको जरूरत थी उनकी सलहा पर ध्यान दें खास तोर पर वो आपसे बड़े हैं तो उनकी सलहा से आपको लाव ही होगा बात करते हैं व्रशवरासी वालों की आज आपको आपने गुरू की सलहा लंबे समय से चले आ रहे दुखों को खात्म कर देने के लिए लेनी चाहिए आपने अपनी तरफ से सब कुछ ठी करने की कोशिश की लेकिन ये वक्त है अपने ऐसे ही जानकार की सलहा लेने का जो आपके करीब हो और आपकी परवहा करता हो तो बात करते हैं मिथुन राशी वालों की आज आप अपने गुस्से पर पूरी तरह से काबू रखें ऐसा करके आप उशान्ती को कायम रखेंगे जिसका मजा आप अब तक ले रहे हैं आज जो मुद्दा आपको बड़ा लग रहा है वही बात कल आपको छोटी लगेगी इसलिए आप इस मुद्दे को प्यार से ही सुलजाने की कोशिश करें तो महीं बात करते हैं करक राशी वालों की आज आपको अपने आसपास के कुछ लोगों से साफधान रहने की जरूरत है क्योंकि वो आपके प्रती इश्या रखते हैं आपके विचार चाहें उनके लिए ठीक ना भी हो तो भी उनके मन में अपने प्रती गलत भावना को ना उकसाएं आप बस अपने काम और जिम्मेदारियों पर ध्यान देते रहें पताते हैं सिंग राशी वालों का हाल आज आपके घर में सुख शान्ती बनी रहेगी ये समय आपके और आपके परिवार वालों के लिए बहुत ही महतपूर होगा आप लोग एक दूसरे के साथ अच्छा समय वितीत कर पाएंगे घर वालों का प्यार ही इस समय आपको भावनात्मा करूप से खुश रखेगा तो वहीं बात करते हैं कन्या राशी वालों की आज आप खुद को कोई खुश ख़वरी सुनने के लिए तैयार कर लें आज आपको किसी अपने से कोई अच्छी ख़वर सुनने को मिल सकती है आज का आपका पूरा दिन अच्छे मूड में बीतेगा तो बात करते हैं तोला राशी वालों की आज आपको घर के बड़े बुज़र्गों के साथ कुछ समय बिताना चाहिए जो चाहें आपसे कुछ कहें या ना कहें लेकिन वो भी आपका साथ चाहते हैं उनकी सेहत के बारे में पूछें और जानने की कोशिश करें अपने घर के इन प्यार से सदस्यों के साथ समय बिताना आपको बहुत कुछ अच्छा लगेगा बात करते हैं वरश्चिक राश्री वालों की अपनी जिन्दगी के विशे में आज आप कुछ रीती बद्ध हो जाएंगे जहां तक किस बात का सवाल है कि आपकी जिन्दगी से क्या चाहिए आप कभी कभी खुद को बहुत उलजा हुआ पाते हैं लेकिन आज आप अपने लक्षों की ओर अपना ध्यान केंद्रित कर पाएंगे तुमहीं बात करते हैं धनूराश्री वालों की आज आप किसी प्रतियोगिता के मूड में हैं जिन्दगी के कुछ शेत्रों के लिए ये चीख है लेकिन ध्यान रहे कि आप कुछ जादा उग्र ना हो खास्तोर से अपने परिवार को लेकर उग्र ना हो तो अच्छा रहेगा आज आपको अपनी भावनाओं को संतुलन में रखना होगा तो जानते हैं मकर राश्री वालों का हाल आज आप पूरे दिन चिन्तित और परिशान रह सकते हैं इस तनाव का कारण चाहें जो भी हो आप बस अपनी भावनाओं पर काबू रखें और ज्यादा परिशान ना हो परिशानिया तो आती जाती रहती हैं इनसे सीख कर आगे बढ़ना चाहिए तो बात करते हैं कुम्बराशी वालों की इस समय आपके रिश्टों में और विश्वास बढ़ेगा आप अपने प्रियजनों के नजदीक आएंगे और अपनी जिन्दगी में उनके महत्व को जान पाएंगे पहले आप उन पर इतना ध्यान नहीं देते थे लेकिन अवन को गले लगा कर पहले की सवीर शिकायतों और दोरियां को मिटा दें फिर देखें इससे आपकी जिन्दगी में कितना बदलाव आएगा तो अंत में हम बात करते हैं मीन राशी वालों की आज आप किसी सामाजिक समहरों के बाद अपने घर को समेटने में लग जाएंगे घर को ठीक ठाक करें और कुछ आराम भी कर ले आपने समहरों का खोब मजा लिया लेकिन अब अपने जिम्मेदारियों को पूरा करने का वक्त है तो मित्रो हमने आपको बताया आज के राशी फल के बारे में ऐसे ही धर्म कर्म और राशी फल से जुड़ी तमाम एहम बातों को जानने के लिए आप हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल को सब्सक्राइब करें और ताजा अपडेट के लिए देखते रहें हमारा चैनल नमस्कार